Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. तो फाइनली मैं कई साल बाद जो है बाहर जा रही हूँ, मेरठ से बाहर जा रही हूँ। वैसे जाती हूँ मैं, मेरठ दिखता होगा आपको, दिल्ली जा रही हूँ, नोएडा जा रही हूँ, गाज़ियाबाद जा रही हूँ। उससे आगे आप लोगों ने मुझे कभी जाते हुए नहीं देखा होगा। हाँ, एक बार मैं बिजनौर भी गई थी, लेकिन इस तरीके से घूमने फिरने जो है मैं पहली बार जा रही हूँ। दो दिन के लिए अपना घर बार छोड़ के, मम्मी को लेके, शैंकी को लेके, मेरी फ्रेंड को लेके, दोस्त को लेके, मेरी Subscriber को लेके मैं जा रही हूँ। मेरी Subscriber दोस्त और बहन का नाम क्या है? सिमरन, और साथ में दिया भी हमारी। तो नज़ारा देख लीजिए और नज़ारे को देख के आपको अंदाज़ा हो ही गया होगा हम उत्तराखंड साइड में पहुँच चुके हैं। हरिद्वार बस आने ही वाला है, लेकिन हम ना पहले हरिद्वार नहीं जाएंगे, हम सीधा जाएंगे ऋषिकेश, फिर वापसी करेंगे वहाँ पर घूम के और हरिद्वार में स्टे करेंगे रात को, क्योंकि हरिद्वार में ना रात के टाइम पे बहुत मज़ा आता है। हम पहले भी एक बार गए थे तो रात के टाइम गए थे, बड़ा मज़ा आता है वहाँ पे। रात के टाइम बैठो, गप्पे लड़ाओ, पानी में पैर डाल के बैठो, बहुत मज़ा आता है। और मैंने लाइव भी की थी वहाँ पे जब मैं गई थी, जब मैं वहाँ पे मौजूद थी। ब्लॉग तो अभी आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन जब मैं वहाँ थी ना तो मैंने लाइव भी करी थी। तो देखिए हम पहुँच ही गए हैं बिल्कुल। और जगह के मुझे नाम नहीं पता है, जो जो भी बीच में पढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि मैं बहुत साल पहले गई थी, बहुत साल कॉलेज में थी, कॉलेज में आई आई थी मैं, फर्स्ट ईयर ही था तब आई थी मैं। और ये वाला सीन मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, ये ओम लिखा हुआ था, ये कोई पार्क ही था छोटा सा, बहुत अच्छा लग रहा था। लेकिन और आगे देखिए वो ऊपर जो है मनसा देवी का मंदिर है, चढ़ाई करनी पड़ती है। शंकी ने बोला मम्मी आप तो चढ़ ही नहीं पाओगे, तो मम्मी ने कहा ऐसे बोलते नहीं है, माता रानी जब बुलाती है तो सब पॉसिबल हो जाता है, अभी अपने मुंह से मत निकालो कि ऊपर जाना है हम जाएंगे या कुछ भी है। तो माता रानी जब भी बुलाएंगे तो जाएंगे। मेरा वैष्णो देवी जाने का भी बहुत मन करता है, बहुत सोचती हूँ मैं, लेकिन होगा वही जब पॉसिबल होना होगा ना तभी हो पाएगा। तो हम पहुँच चुके हैं हर की पौड़ी और ट्रैफिक देख देख सकते हो आप कितना ज़्यादा है, लेकिन हम रुकेंगे नहीं, हम सीधे निकल जाएंगे। ये पार्किंग के लिए जा रही है सारी गाड़ियाँ। बहुत ज़्यादा भीड़ थी, बहुत ज़्यादा, because Holi थी, होली की दो दिन की छुट्टी थी, छोटी होली बड़ी होली, और उसके बाद सैटरडे संडे था, तो चार दिन की समझ लो सब लोगों के पास छुट्टियाँ थी, सब लोग घूमने निकल पड़े। और गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है तो यहाँ पर बहुत भीड़ थी इस वजह से। जब हम ऋषिकेश पहुँचे थे तो मैं ज़्यादा वहाँ पे शूट भी नहीं कर पाई थी इसी वजह से, क्योंकि हम वहाँ पर जब गए तो पार्किंग ही नहीं मिल रही थी। चार से पाँच जगह है पार्किंग की, लेकिन हर जगह से वापस ट्रैफिक के बीच में से गाड़ी वापस निकालना बहुत दिक्कत हो रही थी। दिया भी सो रही थी, गर्मी भी लग रही थी, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी। और ये इतने बड़े भगवान जी देख के दिया का जो है दिल बहुत ज़्यादा खुश हो गया था। वो ना बार बार गाड़ी में बैठ के मतलब बार बार बोल रही थी कि मैं तो पहली बार इतनी दूर आई हूँ, पहली बार। अभी तक रिश्तेदारों के घर ही गई है, वहाँ पर उनके घर में बैठी है हम लोगों के संग। और कई जगह पे तो उसके बराबर को कोई होता भी नहीं था, बोर भी हो जाती थी। मार्केट भी मतलब कितनी बार बच्चों को घुमाया, तो इसके लिए एक नई सी जगह थी।
तो हम देखिए पहुँच ही गए हैं रास्ते में हरिद्वार। हरिद्वार नहीं, ऋषिकेश के रास्ते में पहुँच चुके हैं। मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा था। मैं यहाँ पर दीपक के संग आना चाहती थी। दीपक तो बहुत बार आए हुए हैं ऋषिकेश और बहुत जगह घूमे हुए हैं वो तो। अपनी मम्मी के साथ, फैमिली के साथ। मम्मी को उनके बहुत ज़्यादा घूमने फिरने का शौक़ था। हर साल वो जाती थी तीर्थ तीर्थ स्थल वगैरह। इवन जब मेरी शादी हो गई थी, उनके पैर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी, तब भी वो बहुत दूर दूर का ट्रिप करके आई थी अपनी फ्रेंड्स वगैरह के संग। तो बहुत मतलब अच्छा लगता है। मेरे को भी अब शौक सा चढ़ रहा है। एक ट्रिप मैंने कर ली ना और मेरी फ्रेंड ने थोड़ी सी मुझे हिम्मत दे दी तो मेरा भी मन कर रहा है कि आगे भी मैं कहीं और जाऊँ और प्लान बना भी रही हूँ मैं घूमने फिरने का। अभी नहीं, थोड़ा सा मतलब तीन चार महीने रुक जाओ, थोड़ा सा बजट का भी ध्यान रखना पड़ता है तो जाएँगे फिर से आपको एक ट्रिप देखने को मिलेगी और हम पहुँच गए हैं ऋषिकेश के बिल्कुल नज़दीक ये मार्केट है और मुझे ना मार्केट देख के बड़ा लालच आ जाता है, मन करता है सारी चीज़ें खरीद लो। छोटी छोटी चीज़ें होती है, की रिंग हो गया और भी मतलब बर्तन हो गए, मेरा मन कर जाता है सब कुछ ले लूँ वहाँ पे ना, वहाँ से सारी चीज़ें। मैंने मतलब बहुत छोटी छोटी सी चीज़ें खरीदी, वो भी यहाँ से नहीं, मैंने हरिद्वार से ली थी, दीव के लिए, सोना के लिए, वासु के लिए छोटी छोटी सी चीज़ें मतलब एक यादगार चीज़ें, क्योंकि देखो खिलौने तो सारी जगह एक जैसे ही होते हैं, फिर भी उनमें से एक चूज़ कर ही रहती हूँ मैं कि ये याद रहे कि ये मैं हरिद्वार से लेकर आई थी। तो वासु के लिए भी मैं कड़ा लेकर आई थी और एक वो क्या होता है जाइलोफोन जाइलोफोन होता है ना, वो लेकर आई थी और दिया के लिए और सोना के लिए सेम मैचिंग घर गृहस्थी का, दहेज का सामान, बेड, छोटी छोटी चेयर, टेबल और ड्रेसिंग टेबल। दिखाऊँगी मैं आपको, देख के याद आ जाएगा। आप में से बहुत सारे लोग जो हैं उनसे खेले भी होंगे। और मैंने यहाँ पर पता है क्या गलती करी थी ऋषिकेश में आके, मैंने ज़्यादा कुछ शूट नहीं किया था। देखो भीड़ इतनी थी तो घूम के हम वापस वापस हैं इस टाइम पर हम देखिए। तो मैं वापसी में भूख लग रही थी बहुत तेज़। शंकी कह रहा था अभी बहुत देर में पहुँचेंगे हम, कम से कम एक सवा एक घंटा लगेगा, तो भूख लग रही है तो कुछ खा लो। तो मैगी का ऑर्डर दिया है, मोमोज़ का ऑर्डर दिया है। दिया भी सोकर उठ चुकी है। दिया मतलब इतनी देर से सो रही थी, घूम के भी आ गई है और बहुत इसको मज़े आ रहे थे, थकान भी हो रही थी, लेकिन ये तो सो रही थी, बच्चे तो सो जाते हैं, उनको पता भी नहीं रहता किसके ऊपर चढ़ के सो रहे हैं। तो मेरे ऊपर लदी हुई थी ये बहुत ज़्यादा, अपनी मौसी के ऊपर लदी हुई थी। और मैंने इसके लिए प्लेन मैगी का ऑर्डर दिया है, अपने लिए वेज मैगी और मोमोज़ का ऑर्डर दिया है। और यहाँ की मैगी मुझे बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी लगी, बहुत बढ़िया लगी। खाई हरिद्वार में भी थी, लेकिन यहाँ का टेस्ट मेरे को ज़्यादा अच्छा लगा और बहुत भीड़ थी। शंकी यहाँ पर अपनी फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक कर रहा था। शौक चढ़ता है ना नई नई जगह पे जाओ, फ़ोटो खींचो। मैं वीडियो बनाती हूँ ना, मेरी नहीं बन पाती, मैं ही नहीं आ पाती अच्छे से वीडियो में। मैं सबकी बना लेती हूँ, सबका कुछ ना कुछ अच्छा मोमेंट शेयर कर मतलब शूट कर लेती हूँ। मैं अपनी नहीं कर पाती, मैं खड़ी हूँ, मैं इस जगह आई हूँ, मैं अपना नहीं कर पाती, मैं किसी से कह नहीं पाती मुझे शूट करो या कुछ करो। तो मोमोज़ हमारे आ चुके हैं, वेज मोमोज़ और दिया की प्लेन मैगी भी आ चुकी है। और ये सिमरन अपनी मैगी नहीं खा रही थी, वो हमारी मैगी का इंतज़ार कर रही थी कि हमारी भी आ जाए और उसके बाद वो स्टार्ट करे। कुछ नहीं खाती है लड़की, कुछ नहीं पीती है लड़की, बस खिलाती पिलाती है और सबको खुश रखती है। मेरी जो है मतलब हाँ मैं इसलिए तारीफ़ नहीं कर रही क्योंकि मैंने एक्सपीरियंस किया है। जितने भी लोग सिमरन के साथ जुड़े हुए हैं ना, ऑफिस के लोग, फैमिली के लोग, दोस्त, तो सब लोग इसकी तारीफ़ करते हैं बहुत ही ज़्यादा, बहुत पसंद करते हैं इसको, सबको मतलब प्यार करती है, सभी को प्यार करती है। तो यहाँ पर ये रास्ते में हमने जब खाना पीना कर लिया तो उसके बाद ये देखिए कितना अच्छा नज़ारा हम लोगों को देखने को मिला। और यहाँ पर आके ना मतलब एकदम ठंडा ठंडा मौसम था, इतनी बढ़िया हवा चल रही थी और दिया की वजह से मतलब दिया के लिए मैं सारे मतलब गर्मी के कपड़े लेकर आई थी और मुझे ऐसा लग रहा था कि उसको फुल स्लीव्स की एक टी शर्ट पहनानी चाहिए। तो हमने वहाँ से रात को, रात के टाइम ख़रीदी। मैंने बहुत सारी जगह पता करी, मुझे तो मिली नहीं, बट फाइनली मेरी मम्मी ने जो है उसके लिए टी शर्ट ढूंढी, गर्म स्वेट शर्ट, और उसको वो पहनाई। उसको बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी और सब लोग कह रहे थे कि वहाँ पे बहुत गर्मी है, कपड़े सही से लेके जाना, गर्मी के ही लेके जाना, लदाना मत, फंदाना मत। तो मैंने वैसे भी सारे उठा के रख दिए थे, तो मैं नहीं लेकर आई। तो यहाँ पर हम थोड़ी देर के लिए रुके थे, फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करी थी, रील बनाई थी और बहुत मज़े किए थे। थोड़ा सा शैंकी को भी रेस्ट मिल गया था, बारह बजे से लगातार गाड़ी चला रहा था, इस टाइम छः बजने वाले थे, अंधेरा भी होने वाला था, फिर भी हम थोड़ी देर के लिए रुक गए। और ये मेरी फ्रेंड है, ये शैंकी है, लाइव गया हुआ था वो अपने दोस्तों के साथ और मम्मी जो है रील बना रही थी। मुझे मतलब अच्छा लग रहा था यहाँ पे पहाड़ों में ना, दिया भी बार बार पहाड़ देख रही थी। पहाड़ों में पास में चलना है, पहाड़ के ऊपर चढ़ी दिया, जाओगी? कैसे जाओगी, कैसे चढ़ोगी? सीढ़ी नहीं होती पहाड़ पे।
मम्मा पानी आएगा तो नीचे की जाऊँगा।
हाँ नहीं, पहाड़ पे पानी क्यों आएगा? तो यहाँ पर मैं ना ये नज़ारे देख रही थी जंगल के, बहुत अच्छे लग रहे थे। और मैंने ये जो सूट है ये इसलिए पहना है क्योंकि इस पर प्रेस की ज़रूरत नहीं पड़ती। मैंने निकाले गर्मी के कपड़े, मुझे ये दिख गया, मैंने कहा नहीं मैं ये पहनूंगी। देख के मन कर जाता है। हम ना सोचते हैं, जैसे सर्दियों में सोचते हैं अरे स्वेटर पहनेंगे, ये वाला कुर्ता पहनेंगे, वो पहनेंगे। गर्मी आने वाली होती है ना तो दिमाग में कपड़े याद आ जाते हैं, अरे वो वाला पहनूंगी, वो वाला पहनूंगी, ये करूँगी, वो करूँगी। तो ये वाला सूट मैंने पहन लिया था। वैसे भी कंफर्टेबल सा लगता है सफ़र के टाइम पर ना।
और मैं बहुत सारी चीज़ें आई थिंक रिपीट भी कर रही होंगी। और मेरा फेस बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है। गुलाल से भी मतलब मेरे चेहरे पे इतनी एलर्जी टाइप सी हो गई है। फ़र्स्ट टाइम ऐसा कुछ हुआ है। मम्मी कह रही कलर से चेहरा ख़राब हो गया, बट गुलाल ही लगाया था, वैसा कोई कलर नहीं लगाया था। वो थोड़ा थोड़ा पेंट लगाया था राखी ने, बट वो मतलब छूट रहा था आसानी से, मैंने देखा था, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही थी। तो यहाँ से हमने थोड़ा बहुत टाइम जो स्पेंड किया किया, फिर उसके बाद दोबारा से निकल गए। ये एक जगह थी जहाँ पर पहले पानी हुआ करता था, शंकी बता रहा था। अभी यहाँ पर एकदम सूखा सूखा सा पड़ा है। देन उसके बाद हम पहुँच गए थे हरिद्वार में। और यहाँ पे जो है हम होटल वगैरह जो है ले चुके हैं। मम्मी, दिया, शंकी वहाँ पे थोड़ा सा रेस्ट कर रहे हैं। और मैं यहाँ पर दिया की टी शर्ट ढूँढने के लिए निकली थी। तो देखते हैं टी शर्ट मिलती है या नहीं मिलती। मेरे को तो मैं बताऊँ मिली ही नहीं थी, सच बताऊँ तो मम्मी को ही मिली थी। लेकिन हमने यहाँ से कुछ चीज़ें खरीदी, जैसे टी शर्ट ख़रीदा, सिमरन ने लोअर ख़रीदा और और बस। पानी की बॉटल्स जो है ऑर्डर कर दी थी नीचे रिसेप्शन पे और साबुन वगैरह भी उनसे जो है ले लिया था, साबुन भी नहीं था। तो दो तीन चीज़ें हम लेने के लिए निकले थे और अभी मुझे याद नहीं आ रहा हम लेके भी गए थे शायद ना। अभी थोड़ी देर बाद जो है हम आएँगे खाना खाने के लिए, मम्मी को लेके, शैंकी को लेके, दिया को लेके और फिर उसके बाद जो है मैं आगे नेक्स्ट व्लॉग में शेयर करूँगी आगे का व्लॉग। और आप लोगों को कैसा लगा ये वाला व्लॉग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फैमिली फ्रेंड के संग। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और बेल का बटन भी प्रेस कर देना ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आप लोगों को टाइम पर मिल सके। और भी इंटरेस्टिंग चीज़ें आप लोगों को आगे देखने को मिलने वाली है। मेरे घर में खुशी खुशी आई है छोटी सी, तो उसको सेलिब्रेट करेंगे हम जल्दी से। और ये मार्केट है हरिद्वार की, रात के टाइम भी बड़ा अच्छा लग रहा था। जो भी जाओ ना हमेशा शाम के टाइम ही जाओ हरिद्वार पे, शाम के टाइम नहा भी लो। अभी आगे ज़्यादा गर्मी पड़ेगी तो नहा भी लेना। मेरे को बताऊँ, सच बताऊँ तो इतनी ठंड लग रही थी वहाँ जाके इस टाइम शाम के टाइम पे। तो अभी आगे सड़ी गर्मी पड़ेगी ना तब तो नहा लेंगे। और बहुत अच्छा लग रहा था रात को, इंजॉय कर रहे थे हम मार्केट में। खाना खाने के बाद भी हमने खूब घूमा फिरा एक डेढ़ बजे तक और लाइव भी गई थी मैं, बहुत मज़ा आ रहा था, बहुत ही मज़ा आ रहा था। और दिया सबसे ज़्यादा खुश थी, तो दिया खुश थी तो समझ लो जो थकावट होती है ना कहीं आने में जाने में या पैसे खर्च होते हैं, वो खुश होती है ना तो ऐसा लगता है सब सारी चीज़ें वसूल हो गई, वो खुश हो जाती है। तो बहुत सुंदर सुंदर चीज़ें थी और मैं ले इसलिए नहीं रही थी, मैंने कहा मम्मी को लेकर आऊँगी तब ख़रीदेंगे। बहुत अच्छा लगता है, मेरा तो मन करता है सब कुछ ले लूँ। तो यहाँ से भी मैंने दिया के लिए कुछ कपड़े वगैरह देखे बट नहीं मिले। Bye bye, take care.